Hello, welcome to Sibon Creation. आज हम आपको ये nighty बनाना सिखाएंगे रेडीमेड फार्मूला से जो दुकान में मिलता है। तो अगर आपको मेरा video अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिए और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। तो ये nighty बनाने के लिए मैंने जो कपड़ा लिया है उसका लंबाई है थ्री मीटर और चौड़ाई है थर्टी फोर इंच। तो nighty जो बनता है वो थर्टी फोर इंच चौड़ा कपड़ा होता है और लंबाई तीन मीटर हम लेते हैं readymade nighty का। लेकिन आप अगर आपके नाप के हिसाब से बनाना चाहते हैं तो जितना आपका लंबाई है आप लंबाई में तीन इंच एक्स्ट्रा लेंगे तो आपका जो लंबाई है वो रेडी होने के बाद एकदम आपका फिट आ जाएगा। तो ये जो मैं nighty बनाऊंगी सिर्फ फॉर्मा रख के काट के बनाऊंगी। तो उस कपड़े को मैं ऐसे फर्स्ट जो लंबाई है उसको मैंने डबल किया है, फिर चौड़ाई में इसको डबल किया है। तो कपड़े को मैंने चार फोल्ड किया है। तो ये nighty बनाने के लिए आपको पूरा nighty में कहीं भी नहीं कुछ नहीं काटना है, सिर्फ गले में काटना है और साइड में जहाँ से आर्म होल आएगा वहाँ पे काटना है और पूरा nighty ऐसे जैसे है वैसे ही रहेंगे। तो यहाँ से जितना कपड़ा निकलेगा आपका, यहाँ से आपका स्लीव्स बनेगा और गले का पट्टी यहाँ से बनेगा। तो ये nighty पहले ऐसे फोल्ड किया है। फोल्ड करने के बाद यहाँ से यहाँ तक मैंने लिया है नाइन इंच और यहाँ से यहाँ तक है मेरा सेवन इंच। तो ऐसे करके हम यहाँ से काट देंगे और इस साइड से सेम यहाँ से फोर इंच मैंने लिया है और यहाँ से एट इंच। ये रेडीमेड सब ऐसे ही बनता है। अगर आप बहुत हैवी है, आपको अगर डबल एक्सेल के ऊपर कुछ ड्रेस आता है तो आप यहाँ से नाइन ले सकते हैं। वो सिर्फ डबल एक्सेल के ऊपर साइज के लिए यहाँ से नाइन लेंगे, तो डबल एक्सेल के साइज के नीचे यहाँ से एट तक ही लेंगे। अब मैं यहाँ से यहाँ तक और यहाँ से यहाँ तक काट दूंगी। तो ये दोनों साइड मैंने काट लिया है। आप साइड से जो कपड़ा आपका निकला है उस कपड़े को हम कहीं पे हमको नहीं लगेगा, लेकिन अगर आप सामने फ्रंट ओपन रख के बटन लगाना चाहते हैं तो ये कपड़ा यहाँ का पट्टी के लिए काम आएगा, नहीं तो इसको हम रख देंगे। अब यहाँ से हमको स्लीव्स निकालना है और गले का पट्टी निकालना है। तो सेम nighty का फ्रंट ओपन के ऊपर मैंने एक video डाला है, तो वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो ये जो गले का कपड़ा निकला है इससे हम स्लीव्स बनाएंगे। तो गले का ये जो कपड़ा है इसको हम यहाँ पे रखेंगे। कैसे रखेंगे, इसको ऐसे पकड़ के ऐसे पहले रख देंगे, फिर यहाँ से जाके यहाँ तक हम नाप देंगे। हमको स्लीव्स का लंबाई जितना चाहिए हम उतना ही लेंगे।
यहाँ से थोड़ा एक्स्ट्रा लेंगे, लेके यहाँ से यहाँ तक हम ऐसे करके काट देंगे तो ये स्लीव्स आ जाएगा। तो ऐसे काटने के बाद स्लीव्स का भी मैं ऐसे करके ये फॉर्मा काट के रख दूंगी ताकि मुझे बार-बार ये काटना नहीं पड़े। तो ये हुआ स्लीव्स का और ये गले का जो मैंने काटा था, और ये साइड में जाएगा जहाँ से हमारा आर्म होल आता है। तो ऐसे तीनों फॉर्मा हम कट के रख देंगे। तो स्लीव्स को कैसे निकालना है, इसके ऊपर ऐसे देख के हमको स्लीव्स निकालना है और ये जो है ये गले का पट्टी के लिए आ जाएगा। आप शोल्डर से हमारा यहाँ से पकड़ के आधा इंच हम कम कर देंगे और गला रेडी करना है। इस nighty का सिर्फ गले में ही काम होता है, तो गला कैसे रेडी करेंगे, अब इसको खोलेंगे, पूरा nighty खोलेंगे तो आप देखिए कितना बड़ा गला हो गया। तो इस गले को ही हमको प्लीट दे के छोटा करना देना स्टार्ट करेंगे। ऊपर से यहाँ तक पाँच इंच और उस साइड भी, इस साइड भी पाँच इंच छोड़ देंगे। पाँच इंच पाँच इंच छोड़ के बाकी जो प्लीट है ये हमको सिक्स इंच के अंदर देना है। तो ऐसे nighty को प्लीट देते हुए हम ऐसे पूरा nighty को हम प्लीट देते हुए सिक्सटीन इंच में लाएंगे। ये जो nighty बनता है दुकान में जो मिलता है वो उसका गला सिक्सटीन से एटीन तक आता है। अगर आप खुद के लिए बनाना चाहते हैं, अगर आप एल से लेके एक्सएल तक पहनना चाहते हैं तो आप सिक्सटीन या सेवनटीन इंच करके रेडी कीजिए गला। अगर आप डबल एक्सएल या उससे ज़्यादा है तो सिर्फ कुछ नहीं करना है, गले को जो रेडी करेंगे आप इसको थोड़ा देखिए ऐसे करके मैंने यहाँ से मेरा आया है एटीन इंच, तो ये एटीन इंच जो है ये डबल एक्सएल या उससे ऊपर साइज के लिए एटीन इंच है। उसके नीचे साइज के लिए इसका प्लीट थोड़ा आप दो तीन प्लीट दे देंगे और ऐसे करके तो ये सिक्सटीन में आ जाएगा। अब देखिए दो प्लीट मैंने दे दिया, अब इसका जो है गला जो रेडी होगा वो सिक्सटीन इंच हो जाएगा।
सिक्सटीन इंच कर दिया है। तो एक्सेल तक आप 16 या 17 लीजिए, उससे ज़्यादा आप अगर आपका नाप है तो आप ये 18 लीजिए। और डबल एक्सेल के ऊपर जो है ये जो मैंने 8 लिया था उसको आप 9 ले लीजिए। इसके अलावा इस पर कुछ भी चेंज नहीं है, सब काटना जो है, फॉर्मा जो है वो बिल्कुल सेम है। अब आपको मैं सिलाई दिखाती हूँ।
देखिए, गले के लिए जो मैंने कपड़ा लिया था उससे मैंने स्लीव्स निकाला है और इस कपड़े से हम गले का पट्टी बनाएंगे। गले का पट्टी हमेशा एक इंच चौड़ा होता है, तो यहाँ से हम एक इंच चौड़ा पट्टी काट लेंगे। और जितना इंच का आप गला बनाएंगे, अगर आप 16 इंच का गला बनाना चाहते हैं तो पट्टी को आप दो इंच एक्स्ट्रा रखिए। तो इस कपड़े से जो पट्टी आएगा तकरीबन ये 20 इंच के करीब आ जाएगा। तो यहाँ इस पट्टी से हम गले रेडी करेंगे। और स्लीव्स जो निकाले थे तो साइड का कपड़ा था इसलिए ऐसे जुड़ा हुआ साइड है, इसको भी बीच से हम काट देंगे तो दो स्लीव्स आ जाएगा। तो ये दो स्लीव्स आ गया और ये गले का पट्टी आ गया। अब देखिए, अब इसके बाद हम गले में प्लीट देंगे। तो आप एक साथ ये जो पट्टी है इसके साथ भी प्लीट दे सकते हैं, लेकिन अगर आप नया-नया ये सब कर रहे हैं तो आप पहले प्लीट दे दीजिए। तो इसको तो यहाँ से मैंने ऊपर से पाँच इंच पे दाग निशान लगाए दोनों साइड से, तो यहाँ से हम प्लीट देना स्टार्ट करेंगे। ऐसे पूरा जो है यहाँ से ये जो पाँच इंच पे मैंने निशान लगाए तो इस पाँच इंच तक हम प्लीट देंगे। तो आपका साइज अगर एक्सेल तक है तो आप सिक्सटीन या सेवनटीन इंच रेडी कीजिए पूरा गला। और, और अगर एक्सेल से ज़्यादा आप पहनते हैं डबल एक्सेल या ट्रिपल एक्सेल तो आप एटीन या नाइनटीन तक इसको रेडी कीजिए। तो मैं इसको सिक्सटीन या सेवनटीन में रेडी करूँगी। तो ऐसे छोटा-छोटा करके आप प्लीट देते जाइए। ऐसे। ऐसे प्लीट देते हुए मैं यहाँ तक आ गई। तो यहाँ पर भी मैं लास्ट एक प्लीट दूंगी यहाँ तक।
ऐसे पहले प्लीट देते हुए मैंने गला को रेडी कर लिया। देखते हैं कितना हुआ। यहाँ से हुआ आपका सेवेंटीन इंच। आप अगर ये सब रेडीमेड सिलना चाहते हैं तो आप ऐसे इंची टेप लेके सेवेंटीन इंच पे आपका मशीन पे एक निशान लगा दीजिए मशीन के साइड में। और निशान जब आप सिलाई करेंगे तो हर बार आपको ऐसे टेप लेके नहीं नापना है, आप ऐसे पकड़ के आप देख लीजिए कि आपका सेवेंटीन इंच रेडी हुआ कि नहीं। आपका जो नाप जिस नाप का बनाना है उस नाप का आप तो ऐसे दाग लगा के आप नाप लीजिए। आप ये रेडी करने के बाद हम पट्टी लगाएंगे। पट्टी कैसे लगाएंगे, तो ये जो मैंने काटे थे एक इंच करके, तो इसका सीधा साइड के नीचे ये पट्टी जाएगा। देखिए पट्टी का सीधा साइड और कपड़े का सीधा साइड नीचे ऐसे रखूँगी मैं। जो एक्स्ट्रा है वो दोनों साइड आप एक्स्ट्रा करके दे दीजिए। और ऐसे आप पहले एक सिलाई देंगे। ये कपड़े का सीधा साइड है और ये भी पट्टी का सीधा साइड है, तो ऐसे यहाँ से हम यहाँ तक सिल देंगे। ऐसे सेम रख के इसके ऊपर सिलाई देंगे। मैंने ये जो पट्टी है पट्टी लगा लिया और एक्स्ट्रा जो कपड़ा है उसको काट दिया। काटने के बाद अब उस पट्टी जो लगाए थे उसको फोल्ड करके ऐसे सामने सिलाई देंगे यहाँ से ऐसे। ये सिलाई सीधा साइड से जाता है। ऐसे मैं एंड तक आ गई। अब यहाँ से यहाँ तक सिलाई दे देंगे।
तो एक साइड का गला जैसे मैंने रेडी किया, दूसरा साइड का भी सेम ऐसे करके रेडी करूँगी और फिर यहाँ से दोनों शोल्डर जोड़ दूँगी। जोड़ने के बाद स्लीव्स लगाएंगे। मैंने दोनों साइड गला रेडी कर लिया और एक दोनों साइड शोल्डर भी मैंने जोड़ दिया। आप एक साइड शोल्डर जोड़ के भी पूरा ऐसे जो तिरछा पट्टी है एक बार में लगा सकते हैं। तो मैंने अलग-अलग करके लगा के शोल्डर जोड़ दिया। तो अब सिर्फ स्लीव्स लगाना बाकी है। ये स्लीव्स लगाने से पहले मैंने, मैं स्लीव्स को थोड़ा नीचे ऐसे यहाँ पे सिलाई दे दूँगी। जो मैंने स्लीव्स काटे थे उसका नीचे मैंने ऐसे करके सिलाई कर दिया। अगर आप थोड़ा लंबा स्लीव्स चाहते हैं तो गले का जो पट्टी मैंने इसके ऊपर के कपड़े से काटे थे वहाँ से ना काट के आप साइड का जो मैंने काटे थे आर्म होल के साइड, अगर आप स्लीव्स बड़ा चाहते हैं तो ये जो कपड़ा है इसको आप ऐसे तिरछा काट के यहाँ से भी तिरछा पट्टी ले सकते हैं। अब स्लीव्स लगाएंगे, इसका बीच और इसका बीच हम सेम रखेंगे। इसका बीच से थोड़ा सा ऐसे कट लगा देंगे ताकि ये बीच में आ जाए। तो सेम अब इसको खोल देंगे। इसको खोल के अब ये जो है इसके साथ ऐसे सेट कर देंगे, इसके बीच के साथ इसके बीच। तो आप एक पिन लगा सकते हैं, ऐसे पिन दे के आप नीचे जो एंड तक है आप एंड तक सिलाई कर सकते हैं। तो यहाँ से स्टार्ट करके, तो मैं नीचे से स्टार्ट करके आपको सिलाई दिखाती हूँ। देखिए ये और ये बिल्कुल एक सेम आ गया। स्लीव्स को मैंने जोड़ दिया है ऐसे। तो ऐसे मैंने एक साइड स्लीव्स लगा दिए। अब दूसरा साइड भी सेम ऐसे स्लीव्स लगा लेंगे। तो स्लीव्स लगाने के बाद अब हम सिलाई देंगे। स्लीव्स के साइड से ही हम सिलाई स्टार्ट करेंगे। यहाँ से आधा इंच छोड़ के हम सिलाई देंगे। ये जो है कपड़े का धार है तो इससे धागा नहीं निकलेगा, तो इसीलिए हम ऐसे आधा इंच छोड़ के हम जितना नीचे तक है हम नीचे तक पूरा सिल देंगे। तो दोनों साइड आधा इंच करके मैंने सिलाई कर दिया। अब नीचे जो है नीचे थोड़ा सा फोल्ड करके फिर एक दूसरा फोल्ड दे के हम नीचे सिलाई कर देंगे।
ये जो nighty का उल्टा साइड है, देखिए ये स्लीव्स लगाने के बाद यहाँ से मैंने स्टा-, सिलाई स्टार्ट किया, तो ऐसे यहाँ से सिलाई जाके और नीचे मैंने ऐसे एक इंच पकड़ के उसके अंदर ही एक फोल्ड दे के नीचे मैंने ऐसे करके सिलाई दे दिया। तो ये nighty मेरा तैयार हो गया। मैंने nighty तैयार कर लिया। अगर आपको मेरा video अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। नमस्ते।